हाँ तो आ गए आप लोग। देवी और सज्जनों, आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करने जा रहा हूं माणिक्य रत्न के बारे में। क्या मिथुन राशि वाले व्यक्ति, मिथुन लग्न वाले व्यक्ति को ये रत्न धारण करना चाहिए या इस रत्न को धारण करने से उन्हें नुकसान होगा? क्या मेष राशि, वृषभ राशि की तरह मिथुन राशि के लोग भी इस रत्न को धारण करके अपने जीवन को मालामाल कर लेंगे, चमत्कारों से भर लेंगे? क्या मिथुन राशि वालों के लिए माणिक्य रत्न धारण करने से जमीन, मकान, गाड़ी, घोड़ा, बंगला, जीवन में सफलता, सुख इत्यादि की प्राप्ति हो जाएगी मेष वृषभ की तरह या नहीं? इसी विषय पर मैं आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करने जा रहा हूं, क्योंकि 90-95% ज्योतिष को भी, सामान्य लोगों की तो बात छोड़ दी जाए, 90-95% ज्योतिष को भी रत्न का सही ज्ञान नहीं है। मैं अभी तक जितने ज्योतिष से मिला हूं, लगभग ज़्यादातर जो विद्वान हैं वो रत्न की गलत ज्ञान रखते हैं। तो आइए, उन सबको तो हमने बताया ही, आपको भी बताता हूं कि आपके लिए माणिक्य रत्न धारण करना कितना सही या कितना गलत है। हेलो, नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो, कस्य काय केरो हाल है, केना छी अहाँ सब, कैसन वानी, how are you, कैसे हैं आप लोग, केमो नाचो, मनक्कम, खम्भा गनी हुकुम, केम ते अच्छंती की खबर, नमस्तुभ्यं, राधे राधे। देवी और सज्जन, सबसे पहले आइए इस वीडियो को देखते हैं, उसके बाद इस पर मैं विशेष चर्चा करेंगे। उम्मीद करता हूं कि आपने उस वीडियो को देख लिया होगा। अब आइए विशेष चर्चा आरंभ करते हैं। ये जो सामने कुंडली आपको दिखाई दे रही है, ये मिथुन राशि और मिथुन लग्न की कुंडली है। मिथुन राशि मिथुन लग्न वालों के लिए सूर्य कुंडली के तीसरे भाव के मालिक होते हैं और माणिक्य सूर्य का रत्न होता है। मिथुन राशि वालों के लिए माणिक्य के नाम का रत्न एक ही शर्त पे धारण किया जा सकता है। उसका एक ही शर्त है कि, अथवा मैं तो यूं कहूं, एक ही शर्त है, एक ही तरीका है धारण करने का कि अगर सूर्य आपके कुंडली के एकादश भाव में है और उच्च के हैं, एकादश भाव में उच्च के मेष राशि में सूर्य बैठे हुए हैं तो ही ये रत्न धारण किया जा सकता है, अन्यथा नहीं, उसे धारण नहीं करना है। अगर आप धारण करते हैं तो ये आपको तबाह कर देगा, बर्बाद कर देगा। मेष और वृषभ लग्न और वृषभ राशि वालों के लिए ये बहुत अच्छा है, उनके जीवन को संवार के रख देगा। जीवन में हर वो चीज़ को प्राप्ति करवा देगा जो उनकी इच्छा थी। लेकिन अगर मिथुन राशि वाले ने इसको धारण किया तो तीसरे भाव का मालिक है सूर्य, मारक ग्रह है इस कुंडली में। अगर आपने माणिक्य धारण किया तो ये आपको भाई बहनों के साथ संबंध को खराब करवा देगा, लड़ाई झगड़ा टेंशन तनाव की स्थिति उत्पन्न होने लगेगी मिथुन राशि वाले। आपने अगर धारण किया तो आपके पराक्रम में कमी हो जाएगा, जितना काम करने की क्षमता थी वो कम हो जाएगी, गुस्सा ज़्यादा आने लगेगा, टेंशन ज़्यादा होने लगेगा। तीसरे भाव में बैठा हुआ, तीसरे भाव का मालिक ये सूर्य, माणिक्य रत्न अगर आप धारण करते हैं तो आपके साहस में कमी हो जाएगी अथवा दुस्साहस करने लगेंगे, विपरीत काम करने लगेंगे, अपव्यय करने लगेंगे, अनर्थकारी घटनाएं घटित होने लगेंगी आपके साथ। अगर आपने इस रत्न को धारण किया तो आपके हाथ में चोट लग सकता है, आपके हाथ पर में खतरा आ सकता है। अगर आपने माणिक्य रत्न धारण किया, कान से संबंधित समस्याएं आ सकती है। आपने अगर माणिक्य रत्न धारण किया तो आपकी महत्वाकांक्षाएं कई गुना बढ़ सकती हैं और आपको तबाही की ओर ले जा सकती है। अगर आपने माणिक्य धारण किया, कहीं नौकरी वगैरह करते हैं या आपके यहाँ कोई नौकरी करता है तो दोनों सिचुएशन में आपके लिए ये खराब होगा। अगर आपने रत्न धारण किया ये माणिक्य मिथुन राशि वाले तो आपको दुख की प्राप्ति होगी, आपका सुख छिन जाएगा। अगर आपने माणिक्य धारण किया, आपके हस्ताक्षर का दुरुपयोग करके कोई आपके साथ धोखा कर सकता है, मित्रता शत्रुता में बदल सकती है। अगर आपने रत्न धारण किया, आपके रहन सहन खराब हो सकते हैं। अगर आपने रत्न धारण किया, आपके यश में कमी हो सकती है, आपके ऊपर अपयश कलंक लगाया जा सकता है। अगर आपने रत्न धारण किया, माता के पिता के लिए विपरीत समय आ जाएगा। अगर आपने रत्न धारण किया माणिक्य, तो आपको गले से संबंधित किसी प्रकार की बड़ी बीमारी परेशान कर देगी, जिससे आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। और इसके अलावा सूर्य इस पूरे कुंडली में जहां भी बैठा हुआ होगा उस भाव के रिगार्डिंग आपको तबाह और बर्बाद करके रख देगा। जैसे सूर्य अगर प्रथम भाव में बैठा हुआ है और आपने माणिक्य धारण कर लिया, दिमागी तौर पे हमेशा परेशान, टेंशन, तनाव में रहेंगे। सूर्य अगर दूसरे भाव में बैठा हुआ है, आपने माणिक्य रत्न धारण कर लिया, परिवार में टेंशन तनाव की स्थिति आएगी, पैसा बचेगा नहीं। अगर आपने माणिक्य धारण कर लिया, सूर्य तीसरे भाव में है तो भी गुप्त शत्रु के द्वारा इतना परेशान करवाएगा कि आप सोच नहीं सकते। आपने अगर माणिक्य धारण किया और चौथे भाव में सूर्य है तो जमीन, मकान, गाड़ी, घोड़ा, बंगला, अचल संपत्ति के रिगार्डिंग टेंशन तनाव की भयंकर स्थिति सामने आ जाएगी। अगर सूर्य कुंडली के पंचम भाव में और आपने माणिक्य धारण किया, पेट से संबंधित भयंकर बीमारी के योग होने लगेंगे, आपको संतान के लिए बहुत खतरनाक समय ये साबित हो जाएगा। अगर आपने माणिक्य धारण किया और सूर्य कुंडली के छठे भाव में हर प्रकार का बीमारी आपको परेशान करने लगेगा, केस मुकदमा आपके ऊपर में हो जाएगा, दुश्मन के द्वारा परेशानी होगा। अगर सूर्य सप्तम भाव में बैठा हुआ है और आपने माणिक्य धारण किया तो जीवन साथी के साथ टेंशन तनाव की स्थिति आएगी, काम वासना का वेग बहुत तेजी से बढ़ जाएगा, एक दूसरे के संबंध खराब होते चले जाएंगे। माणिक्य अगर धारण किया और सूर्य अष्टम भाव में है तो आपके ऊपर मृत्यु तुल्य कष्ट का योग बन जाएगा, दुर्घटना, जेल जाने तक की स्थिति आ जाएगी। सूर्य अगर नवम भाव में है, आपने माणिक्य धारण किया तो ससुराल से टेंशन तनाव का योग बन जाएगा, धर्म कर्म का काम नहीं कर पाएंगे, भाग्य भरोसे काम नहीं होगा, भाग्य का बिल्कुल साथ नहीं मिलेगा। सूर्य अगर कुंडली के दसम भाव में है मिथुन राशि वाले और अगर आपने माणिक्य धारण कर लिया, नौकरी छूट जाएगी, सरकार के साथ टेंशन तनाव की स्थिति उत्पन्न होने लगेगी, काम धंधा, इज्जत प्रतिष्ठा, मान सम्मान में काफी गिरावट आ जाएगा। सूर्य अगर कुंडली के एकादश भाव में है और आपने अगर माणिक्य धारण कर लिया तो क्या होगा, आपको लाभ कम मिलेगा, उपलब्धि की, हाँ आपको लाभ मिलेगा, उपलब्धि की प्राप्ति होगी, मनोकामना की पूर्ति होगी, बड़े भाई बहन सीनियर्स का सपोर्ट मिलेगा, पैसा छाप देंगे आप, बहुत पैसा आपके पास में आएगा। और सूर्य अगर बारहवें भाव में है और फिर आपने माणिक्य धारण कर लिया तो ये आपके धन दौलत रुपया पैसा सबको बर्बाद करके रख देगा, तबाह कर देगा आपको ये। तो कुछ कंडीशन है जिसके कारण से आप माणिक्य धारण नहीं कर सकते। आज करके मूर्खानंद, पोंगा पंडित, झोला छाप ज्योतिष सब क्या करते हैं कि एक लाइन से रत्न बेचने के लिए सबको धारण करवाए जा रहे हैं, करवाए जा रहे हैं, करवाए जा रहे हैं। भाई माणिक रत्न में दोष थोड़ी है, वो तो फायदा करता है, वो तो काम करता ही है, लेकिन वो नुकसान भी करता है आपके लिए। अगर आपका लग्न मिथुन है अथवा राशि आपकी मिथुन है, अगर राशि मिथुन है फिर भी एक मिनट के लिए अगर लग्न मिथुन है तो तो आप धारण कर ही नहीं सकते। राशि मिथुन है और लग्न कुछ और है तो देखने के बाद ये डिसाइड होगा कि आप धारण कर सकते हैं या नहीं। माणिक रत्न से बहुतों का उद्धार हुआ है, आज तक मैंने देखा है हजारों लाखों लोगों का उद्धार हुआ है। लेकिन आप अगर मिथुन लग्न के हैं, मिथुन राशि के हैं तो आप नहीं धारण कर सकते। तो देवी और सज्जनों, यही थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताने का प्रयास किया कि माणिक्य रत्न किस तरह से आपके लिए घातक है, किस तरह से आपके जीवन को बर्बाद कर सकता है। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा ये छोटा सा वीडियो निश्चित तौर पर पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा, पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपकी आंखें खुल गई हैं तो इस वीडियो को शेयर भी कर दें। आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। बोलिए राधे राधे।